दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे टॉपिक पर जिसका इंतजार हो सकता है कि आप सभी लोगों को होगा, चाहे वो लोग सऊदी अरब में हो या फिर इंडिया में हो, वो सऊदी अरब आना चाहते हों। दोस्तों, टॉपिक यह है कि जिस हिसाब से डे बाय डे और स्टेप बाय स्टेप सऊदी अरब में कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं, तो क्या कुछ लोगों को लगता है कि क्या सऊदी अरब में Lockdown लग जाएगा या फिर नहीं लगेगा? अगर Lockdown लग जाएगा तो सऊदी अरब से इंडिया के बीच में जो Air Bubble Agreement साइन हुआ है इंडिया और सऊदी अरब के बीच में, जो एक जनवरी से लागू हुआ है, क्या वो चलेगा? यानी कि इंडिया और Saudi Arabia के बीच में फ़्लाइट जो हैं वो चलेंगी या बंद हो जाएंगी? दोस्तों, इन सभी चीज़ों से इस वीडियो में पर्दा उठाने वाला हूं, तो लास्ट तक बने रहना इस वीडियो में, और इस वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दूंगा। दोस्तों, इसके बारे में सऊदी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के जो स्पोक पर्सन जी हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, उसके बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा और फिर मैं अपना व्हाट्सएप नंबर आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, जिससे कि आप कब को कभी भी कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो सिंपली आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के स्पोक पर्सन जी हैं उनका स्टेटमेंट के बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, स्टेटमेंट जो है उसके बाद में आपको बताऊंगा कि क्या रीज़न है इसका, क्योंकि जो स्टेटमेंट आया है उसके पीछे कारण छुपा हुआ है। तो फाइनली दोस्तों वो रीज़न भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो फाइनली दोस्तों, उन्होंने अपने स्टेटमेंट में ये बताया है कि अभी तक सऊदी अरब में Lockdown लगाने की कोई भी गुंजाइश नहीं है, यानी कि सऊदी अरब में अभी Lockdown नहीं लगेगा। हालांकि ये ज़रूर हुआ है कि जो Air Bubble Agreement साइन हुआ था इंडिया और Saudi Arabia के बीच में एक जनवरी से, उनमें कुछ रीजंस की वजह से चेंजिंग लाई गई। चेंजिंग यह है कि पहले क्या होता था, जो अनवैक्सीनेटेड लोग हैं वो इंडिया से सऊदी अरब आ सकते थे अपना अराइवल रजिस्ट्रेशन अनवैक्सीनेटेड रेजिडेंट पे करके, लेकिन अब क्या है, जो अनवैक्सीनेटेड पर्सन है वो इंडिया से सऊदी अरब अब नहीं आ सकते हैं, चाहे उन्होंने कहीं भी वैक्सीन ली हो, लेकिन अगर उन्होंने वैक्सीन ली है उसका प्रूफ उनके पास वैलिड प्रूफ है तो आ सकते हैं, लेकिन अगर उन्होंने वैक्सीन नहीं ली है तो फाइनली वो सऊदी अरब में नहीं आ सकते हैं, चाहे वो किसी से वाया कंट्री आए, लेकिन वो सऊदी अरब में नहीं आ सकते हैं। दोस्तों, यही जो इफेक्ट है ये ट्रेवल गाइडलाइंस के ऊपर आया है। दोस्तों, आप लोगों को जैसा कि याद हो कि सन 2020 में जब सऊदी अरब में Lockdown लगा था तो तारीख थी 18 जुलाई 2020, और दोस्तों उस टाइम पे जो केस आए थे वो 2500 के आसपास थे, 2500 कुछ करके थे। तब उस टाइम पे सऊदी अरब में सब कुछ बंद हो गया था, यानी फुल Lockdown सऊदी अरब में लगा दिया गया था। और आज तारीख है 10 जनवरी 2022 और जिससे 24 घंटे में पिछले केस आए हैं 3460। तो कुछ लोगों के मन में सवाल जरूर उठ रहा होगा कि तब Lockdown लग गया था तो अब Lockdown क्यों नहीं लगा। तो दोस्तों, इसके पीछे एक रीजन है। उसके पीछे रीजन जानने के लिए सऊदी अरब के जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ उनके जो स्पोक पर्सन जी हैं उनका स्टेटमेंट आपको ध्यान से सुनना होगा। उस स्टेटमेंट को सुनने के बाद आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे।
डॉक्टर मोहम्मद अल अब्द अल अली ने खलीजिया टीवी के एक प्रोग्राम में सोमवार को कहा था कि सऊदी में Lockdown की कोई भी गुंजाइश नहीं है, यानी सऊदी अरब में Lockdown नहीं लग सकता, क्योंकि इस समय सऊदी अरब में जो पैंडेमिक यानी कि जो महामारी है वो उतनी तेज़ नहीं है जितनी कि 2020 बीस में थी और हालात भी उससे बहुत अच्छे हैं और अब हमारे इस वायरस से निपटने के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेशन और एक्सपीरियंस भी हो चुका है, तो इसलिए हम सऊदी अरब में Lockdown लगाने की अभी इजाज़त नहीं दे सकते हैं।
तो दोस्तों, स्टेटमेंट सुनने के बाद मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों के सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर ना चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि ऐसे ही यूजफुल कंटेंट हम हर रोज़ आप लोगों के लिए लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ।